नमस्कार, मैं पुष्पेंद्र पांडे। आज आपको मंदिर से जुड़ी कुछ भ्रांतियों के बारे में बताने जा रहा हूँ। आजकल जैसा कि आप लोग जानते हैं कि लोग मंदिर में देवी देवता की प्रतिमा के पीछे जाकर के वहाँ पर अपना माथा टेकते हैं, नाक रगड़ते हैं या कुछ प्रसाद वहाँ पर चिपका कर के आ जाते हैं। तो मैं आपको आज बताना चाहता हूँ कि देवी देवता के पीछे जो भी आप नाक रगड़ते हैं या प्रसाद चढ़ाते हैं या प्रणाम करते हैं तो वो आपके पुण्य फलों का क्षय हो जाता है। इस विधि को ना करें। इस विषय के लिए मैं आपको एक कथा सुनाऊंगा। बहुत ही छोटी कथा है। कथा है कालयवन की और श्री कृष्ण महाराज की। जब कालयवन भारत में श्री कृष्ण से युद्ध करने के लिए आए तो श्री कृष्ण भगवान वहाँ से युद्ध भूमि छोड़ करके भागने लगे। जब वो भागने लगे तो दाऊ भैया ने कहा कि हे कान्हा, ये आप क्या कर रहे हो? इससे तो आप रणछोड़ कहलाओगे। तो श्री कृष्ण भगवान ने कहा, ये काल यवन है भैया, ये ब्राह्मणों की सेवा करता है, ये धर्म कर्म करता है, तो इसको मैं भी जो है बिना इसके पुण्यों के क्षय हुए बिना मार नहीं सकता। तो इसके पुण्यों का क्षय कैसे होगा? इसके पुण्यों का क्षय मेरी पीठ देख करके होगा। तो जो भी मनुष्य मेरी पीठ देखता है या किसी भी देवी देवता की पीठ देखता है, उसके कई जन्मों के पुण्य क्षय होने शुरू हो जाते हैं। तो जिस प्रकार से ये मेरी पीठ को देखेगा, मेरे पीठ से पीछे भागेगा, तो इसके पुण्य भी क्षय हो जाएंगे और ये मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। तो ये छोटी सी कथा है जो मैंने आपको सुनाई। जैसा कि आपने मंदिरों में देखा होगा कि भगवान के पीठ के पीछे एक दीवार होती है। आप किसी भी मंदिर में जाएंगे तो शिवलिंग को छोड़ करके आपको जिस भी देवी देवता के मंदिर में जाइए तो आपको पीठ के पीछे दीवार मिलेगी। इस दीवार के होने का कारण क्या है? इस दीवार के होने का कारण ये है कि किसी भी देवी देवता के या भगवान के पीठ के पीछे दरिद्रता का वास होता है। आप जब भी उनके पीठ के पीछे के दर्शन करेंगे तो वो दरिद्रता हो जाएगी और आगे से दर्शन करने से हमें लक्ष्मी, सौभाग्य, सुख और आनंद की प्राप्ति होती है। इसलिए हर एक देवी देवता के पीठ के पीछे एक दीवार का निर्माण होता है और हम लोग उसी दीवार पर जाकर के उसी पीठ को नमस्कार करते हैं, अपना मस्तक झुकाते हैं, वहाँ पर फूल प्रसाद चढ़ाते हैं और सोचते हैं कि हमें पुण्य की प्राप्ति हो रही है। यानी कि हम लोग भगवान के सम्मुख जाते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं और उसी आशीर्वाद को लेकर के फिर पीठ के पीछे जाते हैं, उनका पूजन करते हैं और उस आशीर्वाद को खो देते हैं।
अब यहाँ पर प्रश्न ये उठता है कि क्या हमें परिक्रमा भी नहीं करनी चाहिए? क्योंकि परिक्रमा करेंगे तो पीठ के पीछे तो जाना पड़ेगा। तो परिक्रमा आप कर सकते हैं। परिक्रमा करने से पीठ के दर्शन नहीं होते हैं और ना ही पीठ की पूजा होती है। हम लोग जब भी परिक्रमा करते हैं तो आपने देखा होगा कि आंख बंद होती है और भगवान का स्मरण होता है, भगवान का नाम होता है और भगवान का नाम लेते लेते हम लोग ऐसे परिक्रमा करके फिर दोबारा उनके सम्मुख आते हैं। आते हम लोग पीठ से ही हैं, लेकिन फिर दोबारा उनके सम्मुख आते हैं और फिर वहाँ से हम अपने स्थान को लौट जाते हैं। तो इससे कोई दोष नहीं लगता है। अतः मेरा आप लोगों से करबद्ध करके ये, ये प्रार्थना है कि आप लोग कभी भी किसी मंदिर के पीठ पर जाकर के उनकी पूजा ना करें, उनकी आराधना ना करें, बल्कि उनके सम्मुख बैठ करके, उनके आगे बैठ करके पूजा आराधना करिए और लाभ उठाइए और अपने जीवन में उन्नति के पथ पर और आगे बढ़िए। जैसा कि आप लोग जानते हैं या आपने कहीं देखा है कि कई लोग अपने दरवाज़ों पर एक गणेश की प्रतिमा बाहर की तरफ लगा देते हैं। ऐसा आप लोग भूल कर भी ना करें, क्योंकि उनकी पीठ फिर आपके घर की तरफ हो जाती है और दुख और दरिद्रता का वास आपके घर के अंदर और वहाँ पर रहने वाले लोगों पर प्रभाव डालना शुरू कर देता है। लाभ की जगह वहाँ पर हानि होती है। अतः जब भी आप गणेश की प्रतिमा अपने घर के बाहर लगाएं तो वैसी ही सेम प्रतिमा एक अंदर की तरफ भी लगाएं। इससे क्या होगा कि दोनों गणपति की पीठ एक आमने सामने हो जाएगी और वो नेगेटिविटी जो अंदर जाने वाली थी वो अंदर ना जा करके वहीं पर रुक जाएगी और दोनों तरफ जो है पॉजिटिविटी आ जाएगी। आपने देखा होगा कि ये उपाय दक्षिणमुखी घरों में ज़्यादातर होता है, लेकिन आप इसे पूर्वमुखी, उत्तरमुखी, पश्चिममुखी, किसी भी मुखी घर में आप इसे कर सकते हैं। देवी देवता का फोटो आप लोग या मूर्ति या चित्र गणपति का आप लोग अपने दरवाजों पर दोनों जगह अंदर और बाहर सिर्फ लगा सकते हैं। एक गणेश जी का चेहरा बाहर की तरफ रहेगा और दूसरे गणेश जी का चेहरा अंदर की तरफ रहेगा। इससे क्या होगा कि दोनों की पीठ उस दीवार पर लग जाएगी और जो दोनों नेगेटिविटी है वो वहीं पर समाप्त हो जाएगी और पॉजिटिविटी जो है आपके घर में आ जाएगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। नई जानकारियों के साथ हम आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। धन्यवाद।